नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बिजली विभाग में निकली हुई बम्पर भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, वैकेंसी के फॉर्म के आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं। पूरा डिटेल में आपको आवेदन भी करके बताएंगे। एज लिमिट का क्राइटेरिया, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आपके यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी, आवेदन कैसे करेंगे, पूरा डिटेल में जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों सैलरी पैकेज भी काफ़ी अच्छा प्रोवाइड करवाया जाएगा, उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, जिसमें मेल और फीमेल दोनों ही यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बिना किसी देरी के करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों ये रहा आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। वैकेंसी की जो आपके पोस्ट रहेगी सीनियर इंजीनियर की और जूनियर इंजीनियर की आपके पोस्ट निकली है। इसके अलावा यहाँ पे सहायक लेखाकार असिस्टेंट अकाउंटेंट की भी आपके यहाँ पे पोस्ट निकली है, रसायन ग्रेड सेकंड की और लैब असिस्टेंट की भी आपकी पोस्ट निकली है। वैकेंसी के बारे में पूरी अपडेट हम आपको देने वाले हैं। दोस्तों पूरा वीडियो शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देखिएगा। आपकी वैकेंसी के लिए जो यहाँ पे पोस्ट रहेगी, जैसे कि अवर अभियंता की जो पोस्ट रहे उसके लिए लेवल सात का पे स्केल आपको दिया जाएगा, चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये आपका पे स्केल रहेगा। सहायक लेखाकार के लिए उनतीस हज़ार, रसायन ग्रेड सेकंड के लिए छत्तीस हज़ार आठ सौ और लैब असिस्टेंट के लिए सत्ताईस हज़ार दो सौ रुपये आपका पे स्केल रहेगा। इसके लिए यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की हम बात करें तो जूनियर इंजीनियर के लिए यहाँ पे दोस्तों आपको बता दूं कि आपका तीन साल का डिप्लोमा ज़रूरी है इलेक्ट्रिकल, मैकेनिक, इलेक्ट्रॉनिक्स या कंट्रोल के अंदर। इसके अलावा अगर आपने यहाँ पे ग्रेजुएशन कर रखी है या आपने यहाँ पे बीटेक कर रखी है तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हो सकते हैं। दूसरे नंबर पे हम बात करेंगे असिस्टेंट अकाउंटेंट की। दोस्तों असिस्टेंट अकाउंटेंट की अगर बात करें तो बैचलर डिग्री मांगी गई है कॉमर्स के अंदर, मतलब अगर आपने यहाँ पे बीकॉम कर रखी है तो आप इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। तीसरे नंबर पे केमिस्ट ग्रेड सेकंड की, तो दोस्तों अगर आपने यहाँ पे एमएससी कर रखी है केमिस्ट्री के अंदर तो इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा पे स्केल मिलेगा, यहाँ पे छत्तीस हज़ार आठ सौ रुपये आपका वेतनमान रहेगा। लैब असिस्टेंट के लिए इंटरमीडिएट एग्जाम पास होना जरूरी है केमिस्ट्री सब्जेक्ट के साथ में यूपी बोर्ड से, या फिर आपके यहाँ पे ग्रेजुएशन की डिग्री मांगी गई है केमिस्ट्री सब्जेक्ट के साथ में। इसके बाद में दोस्तों हम बात करेंगे एज लिमिट क्राइटेरिया की। तो आपको बता दूं कि यहाँ पे न्यूनतम 18 वर्ष से लेकर के 40 वर्ष आपके यहाँ पे जूनियर इंजीनियर की, सहायक लेखाकार की आपकी 21 वर्ष से 40 वर्ष, रसायन ग्रेड सेकंड की भी यहाँ पे 21 वर्ष से 40 वर्ष, और यहाँ पे लैब असिस्टेंट की आपकी 18 से लेकर के 40 वर्ष के बीच में एज लिमिट का क्राइटेरिया रखा गया है। इसके अलावा आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। एज रिलैक्सेशन को पूरा जानने के लिए आपको पूरा डिटेल में नोटिफिकेशन को पढ़ना पड़ेगा। दोस्तों वैकेंसी आपकी उत्तर प्रदेश बिजली बोर्ड के अंदर निकाली गई है। आवेदन शुल्क जान लेते हैं। हम आपको बता दूं कि अवर अभियंता, सहायक लेखाकार, रसायन ग्रेड सेकंड, लैब असिस्टेंट की अगर बात करें अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति तो आठ सौ छब्बीस रुपये आपकी फीस रहेगी। अगर हम बात करें दिव्यांगन यहाँ पे जो कैंडिडेट है उनकी यहाँ पे बारह रुपये आपकी जीएसटी सहित लिया जाएगा। अन्य श्रेणी की बात करें तो ग्यारह सौ अस्सी रुपये आपके, जैसे कि यूआर और ओबीसी कैंडिडेट की बात करें तो ग्यारह सौ अस्सी रुपये आपकी फ़ीस यहाँ पे ली जाएगी। फ़ीस का पेमेंट आपको ऑनलाइन करना पड़ेगा एसबीआई कलेक्ट के माध्यम से।
पेमेंट गेटवे मोड आपका एक्टिवेट हो चुका है, आप फॉर्म के लिए आवेदन कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट दे रखी है W W dot U P R U R V U N L dot O R G, वहाँ पे जाके आप आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों बाकी की अदर डिटेल जानने के लिए आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड का लिंक आपको डायरेक्ट Description बॉक्स में प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। और इसके अलावा दोस्तों बाकी की अदर डिटेल अगर आपको जाननी है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं, पूरा डिटेल में हम आपको बता देंगे। तो दोस्तों ये आपकी वैकेंसी निकल चुकी है उत्तर प्रदेश के अंदर, आवेदन ज़रूर कीजिएगा। अब मिलेंगे आप नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।